हे गाईज मैंने इस गवराय और वाचिंग जी आर के वडियो देखे फ्रेंट्स आज का वीडियो धमाकेदार होने वाला है क्योंकि एक बड़िया अप्लिकेशन आप सब के लिए लेके आया हूँ जहांपे फ्रेंट्स आपको मिलेगा घर बैटे लोन सिंपली आपको मोबा अप्लिकेशन प्रोवाइट कर रहे है लेकिन दोस्तों आपको गैरेंटी से यहां से लोन मिलेगा क्योंकि यह जो अप्लिकेशन है यह आर भी है रजिस्टर है आपको यहां पर सिंपली देना होगा दो डॉकुमेंट और आपका एक सेल भी इसी बेसे पर आपको यहां से यह वीडियो को लास तक के देखना क्योंकि फ्रेंट्स ऐसे कुछ बाती मैं यहां पर बताने वाला हूँ जो कि फ्रेंट्स आपको जानना जरूरी है क्योंकि फ्रेंट्स आप कोई भी अप्लिकेशन में लोन लेते है तो आपको उसका पूरा डेटेल होना चाहिए कितना अप्लिकेशन काम करता है यह सभी डीटेल्स में आपको यह वीडियो में कवर कर लूँगा तो प्लीज यह वीडियो को लास तक के देखना वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसे ज्यादा से ज्यादा शेयर करना अभी वीडियो को लाइक कर दो क्योंकि फ्रेंट्स यहाँ पे आपको 20,000 तक का maximum loan amount मिलेगा बट यह application genuinely काम करता है यहाँ पे जादा से जादा आपको 2-3 document देना पड़ेगा इसके अलाव आपको यह application में document देने की जरूत नहीं है और यहाँ पे देखिए 3-4 step में आपको यह application प्रोवाइट कर रहा है और यहाँ पे जो आपका data होगा friends 100% safe होगा जहाँ पे आपको हमेशा यहाँ पे attention रहता है कि अपने document secure रहेगे नहीं रहेगे तो 100% आपको यहाँ पे security मिलेगी और देखिए friends यह application में 30 minute के अंदर आपके bank खाते में पैसा आ जाता है यह दी friends आपको medical emergency आपको shopping के लिए जाना है या फिर emergency आपको किसी tour के लिए बाहर निकलना है तो आप 20,000 रुपई यह application से लेके जा सकते लेकिन friends यह application आपको मैं बताना चाहूँगा यहाँ पे small amount आपको मिल रहा है small period के लिए इसके बाद में friends इनका कुछ review आप चेक करेंगे तो review आपको अच्छे खासे मिल जाएंगे जो लोगों ने यहाँ से loan लिया है उनका review आप यहाँ से देख सकते हैं और देखे friends यह application का और भी basic सा detail है जैसे कि यहाँ पे 1500 रुपई से लेके 20,000 तक का यह application loan प्रोवाइड करती है जिसके लिए friends आपको यहाँ पे 3 months से लेके 12 months तक का time period मिल सकता है और rate of interest की बात करेंगे तो यहाँ पे 35% maximum rate of interest आपको लग रहा है यहाँ आप यह company से loan लेते हैं तो 3% monthly आपको यहाँ पे maximum rate of interest लग सकता है और processing fee के बात करेंगे तो 100 रुपई से लेके 2000 के बीच में यहाँ पे processing fee लग रहा है यहाँ आप 10,000 रुपई लेते हैं यहाँ पे कितने इनों के लिए 180 days के लिए 6 months के लिए आप 10,000 लेते हैं तो आपको कितना पैसा यहाँ पे pay करना होगा यह इनोंने पूरा calculate करके यहाँ पे दे दिया है आप समझ सकते हैं कि यह आपको 10,000 लोन मिल जाता है तो कितना आपका यहाँ पे expenses हो जाएगा और यह application के कुछ features में आपको बताता हूँ 20,000 का लोन यह application आपको दे देगा सीधे आपके bank काते में पैसा आ जाता है documentation simply pancard, अधार code यहाँ पे sell P आपको देना होगा और यहाँ पे देखें इनका जो 100% online processing है और यहाँ पे sanction amount keep increasing with your credit जैसे जैसे आप यहाँ से loan लेंगे on time इसे pay करेंगे तो आपका यहाँ पे limit भी बढ़ जाएगा eligibility की बात करेंगे तो देखें यहाँ पे Indian citizen होना जरूरी है 18-60 साल के बीच में आपका age होना चाहिए monthly source of income जरूरी है यहाँ फ्रेंट्स आपका कुछ monthly income नहीं है तो आप यहाँ से loan नहीं ले पाएंगे document required देखें फ्रेंट्स LP के base पे आपको loan प्रोवाइट कर रहा है और देखें फ्रेंट्स यह application में किस तरह से आपको downloading से लेके किस तरह से इनका disbursement का process होता है सभी details इन्होंने आपको mention किया एक बार जरूर पढ़ लीजे और देखें फ्रेंट्स आपको जरूर जाके download करके से apply कीजे आपको जरूर यहां से loan मिल सकता है लेकिन फ्रेंट्स मैं आपको बताना चाहूंगा एदी आपको loan की requirement है तो ही फ्रेंट्स इतना heavy और इतना महिंगा loan लीजे अधरवाइज लोन के लिए मत कीजे और देखें फ्रेंट्स आपको एदी फ्रेंट्स ऐसे नए application चाहिए हमेशा मैं नए application का review करते रहता हूँ तो please मेरे चानल को एक बार subscribe करके bell icon को दबा दीजे और जादा से जादा यार अपने दोस्तों के साथ में भी share कीजे यानि फ्रेंट्स उनको भी emergency के time पे loan मिल सके तो चलो फ्रेंट्स आज के लिए इतना यार मिलेंगे next time तब तक के लिए good bye